इसान के रूप में रहना, तो प्लीज मैं आपसे निवेदर करता हूँ, इनसान पर हो आपने बच्चों के साथ, एक फ्रेंड्स की तरहें, वैभार करना सीखो बच्चे आपके बड़े हो गए, वो छोटे बच्चे नहीं है, जिनको भूली पकड़के हमें चलाना है आपने बच्चों के बच्चे नहीं करो, ये ठीक नहीं, वो ठीक नहीं, बच्चे तीरे तीरे खुद समझदार हो रहे हैं और चोटी मोटी भूल चुप करके खुद समझेंगे, सीखेंगे, कुछ भूल चुप करने का आउसर भी तो दो मैंने सुना है, एक लड़का गाओं में बापिस लौटा की उनिवर्सिटी से पढ़ाई लखा ही करके, एम बचारे के लौटा था, बिजनिस मैलेजमेंट, उसमें सोचा कि अपने गाओं के जो प्रसित व्यापारी है, सेट चंदू लालमारवाडी, उनसे भी जाके कुछ सलाहे मश्मिला ले ले, वो इतना अच्छा मैंपार कैसे चलाते हैं, उनकी क्या टेक्निक है, तो बैया, अबदान येंकल, वैसे तुम्हें मैं बचारे के आया हूँ, लेकिन उसमें ठ्यार्टिकल नालेज़ आप भी दीजिए, आप इतने सफल कैसे हैं बिजनिस में, जन लेकिन का, बिल्कुल ठी, बजा फर्माया आपने, अब ये भी बटाईए, कि सही निरने आप कैसे लेते हैं, हाउ दू यू टेक राइट डिसिजन, सेट चंदुलाल ने कहा, अपने अन्वह से, जिश्ट विगाजा आफ माई एक्सपरियेंस, उस लड़के ने पूछा कि अन्वह कैसे प्राप्त किया, सेट चंदुलाल ने मुसको रादेव को हुआ, गल्ती करके नि, अन्वह और कैसे प्राप्त होगा, गल्ती करके तो होगा, यदि हम गल्ती नहीं करने देंगे, बुल्चुक नहीं करने देंगे, तो कोई अन्वह कैसे प्राप्त करेगा, बच्चों के पीछे डिटेक्टर की दरहें जासूस की दरहें मत लगे रहो थोड़ी भुलजुक करने का आउसर दो और कैसे सीखेंगे मैं देखता हूँ बच्चे की परिक्षे का दिन आते हैं और माता पिता है इतने टेंशन में जैसे कि इनकी परिक्षा होने वागी हो तुम क्यों टेंशन में हो बच्चे की परिक्षे बच्चे पढ़ देगा वो बढ़े आते कि निमाता पिता कर समझो वहाँ ध्यान प्रोग्राम में आने का बुकिंग की, वो कैंसल कर रहा है, उनसे पूझा क्यों कैंसल करती है, वो कहता है नहीं बच्चे का एक्जाम, बच्चे को कर ले तो इसमें तुम्हारा क्या रॉल है, हर चीज में पीछे मत पड़ो, अपनी सीमा समझो कहां तक हमें इंटर्फियर करना है बच्चे की जीवन में और किस सीमा के बाद हमें उसे छोड़ो देना है, रिस्पेक्ट ता फ्रीडम आफ यॉर चिल्डरन एंडि श्टूडेंस, यदि तुम रिस्पेक्ट चाहते हो, तो तुम्हें रिस्पेक्ट पहन सीखना होगा, और इसमें शामिल है रिस्पेक्ट आफ तर फ्रीडम, सुतंतर ताना सम्मान, ठीक है, एक हद तक हमें जरूरी था कुछ कहना, क्या करो, क्या ना करो, बताना, लेकिन एक हद के बाद, मिसिस सर्टीनेज में उसमें आ गया, जब आप बच्चों को थोड़ा- हिर्दे की बाद कह सकते हैं, लेकिन कहें भी इस तरीके से, कि वो आदेश ना हो, विचान विमर्ष हो, आप कहें कि बेटा मुझे ऐसा ठीक लगता है, लेकिन तुम सोचो, अगर तुम को ठीक लगे तो तुम ऐसा करना, मेरे कहने से नहीं, अगर तुमें ठीक लगे तो, तब आपने बच्चे की सुतिन प्रता का सम्मान किया, यदि आपकी बात में कुछ दम होगी, जरूर वो ऐसा करेगा, यदि नहीं होगी, तो कभी उसको गिल्ट फीलिंग नहीं होगी, कि मैंने अपने माता पे दागा, कहना नहीं माना, क्योंकि आपने उसको फ्रीडम दी है, और आपने ये भी कहा है, हम तुम्हारी खुशी में खुश हैं, अगर तुम ऐसा करो के तब भी हम खुश हैं, इससे भिन अगर तुम्हारे में चार हैं, और तुमने वैशा किया, हम उसमें भी खुश हैं, और उसमें भी हम तुम्हारी सपोर्ट करेंगे, तब पीच में कम्म्यूनिकेशन पैदा होगा, जब आपने लग्जे को सब्मतर छोड़ा है, आपने अपने दिल की बाद जरूर कही है, लेकिन थोपा नहीं है, फोर्स नहीं किया है, तब अच्चा भी अपने दिल की बाद आप से कह सकेगा. अब फोड़ दिन पहले मेरी परचित है, वह सौनी बद परेयर में है, उन्होंने बेटी की शादी की, दो महिने बाद बेटी ने सो साइट कल दिया, बाद में सब चीजें पता चली, जिस लड़के से साधी हुई थी, उसके लड़के की मान ने फोर्स किया था उसको, उसका क किसी पंजाब, पंजाबी लड़की से प्रेम था, और ये थे जाट परिवार के, मान ने कहा कि अगर तुमने पंजाबी लड़की से साधी की, फिर हम अपनी सारी वसियस से तुमें बेटा कम कर देंगे, एक पैसा तुमें नहीं मिलेगा, तुरंत घर से निकल जाना, हमार इन्होंने अपनी बेटी से एक दोवार पूछा, लेकिन हरियाना में इतना आतंक है, प्रेम में वाहिदा, लड़की किसी से प्रेम करती थी, लेकिन वो कहना सकी, आपको शायद हरियाना के वारे में पता नहीं होगा, जहां आये दिन सेक्णों लड़के और लड़कियों क मर्डर किया जाता है, और उसको आनर किलिंग कहते हैं, लड़के के परिवार वाले अपने लड़के के मर्डर करते हैं, और लड़की के परिवार वाले अपनी बेटी का मर्डर करते हैं, अगर उन्होंने प्रिम वाह कर लिया तो, और इसको आनर किलिंग कहा जाता है, ना इसकी FRI दर्श होती, इसको हत्या मानता ही नहीं को, ये तो बड़े गर्म की बात है, शान की बात है, इच्चत की बात है, वहां को एक बेटी कैसे हिम्मत करे अपने घर वालों से कहने की, उसका लगाओ किसी और से हो, किसी और से शादी करना चाहती है, इसी बात पर तो आए दिन बर्डर होते हैं, उस बेटी ने नहीं कहा, शादी कल नी चुकता हूँ, उस लड़की के प्रेमी ने सुसाइट किया, उसके अगले दिन उस लड़की ने सुसाइट कर दिया, ये कम्मिनिकेशन गैप, क्यों पैदा हो रहा है, और इसको कौन दूर करेगा, कौन पाप चाहता है कि उसके बेटी आद मत्यकल ने, और मुलव काम जेल में बनते हैं, तो सुरागवाने जेल में बनते हैं, वो कही सालों के लिए ने पट गए, पुलिस, सुसाइट के केस को भी मर्डर का केस बना रहे हैं, वह प्रूफ तो है नहीं कि वास्तों में सुसाइट है कि मर्डर है, इसको दूर करने के लिए पुरानी फीडी वालों को ही कदम उठाने होंगे, अब उधारण के लिए इस गठना में, ये बेटा और बेटी, इन दो परिवारों के, ये क्या कर सकते थे, इनके हाथ पर तो कुछ है नहीं, कुछ करने ही होकी था, तो इनके बादा पिता के हाथ में था, यादी जनेरेशन के हंगों को मिटाना है, तो पुरानी पीड़ी वालों को अपना एहकार छोड़ना होगा, और नई जनेरेशन के साथ, नई सोच के साथ, उनके संग बैठना होगा, उनके विचार जानने होंगे, उनकी भावना ही जाननी होंगी और वो एक दोस्ताना तल पर ही जानी जा सकती है तो पुराना जो आतनकवादी रुख था, माता पिता का, वह चूटना चाहिए मैं तादी थोड़ा सा रिष्टर में चालना, मैं जाहने पर दूब आ रही है तो मेरी कुर्सी पीछी खिसकाता है